Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Slac Pride Cup T20 की बात करेंगे, जो कि मैच होने वाला है BUDCC VS CCC Cricket Club के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट हम लोग इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको वर्ल्ड कप के वीडियोस भी मिल जाएंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको ई सी एस टी टेन के वीडियोस भी मिल जाएंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको I C C Arabia T twenty, C B F S T ten जैसे, अ, सारे लोकल मैचेस के वीडियोस भी मिल जाएंगे। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारे अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको telegram channel पर देने वाला हूँ। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की। तो ये मैच सुबह में आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर अमीगांव क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी असम में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो पिच रिपोर्ट यहाँ पर बैटिंग के लिए अच्छी पिच है। स्पिनर्स को हालांकि थोड़ा बहुत एडवांटेज रहता है, लेकिन फिर भी यहाँ पर रन्स अच्छे खासे बन जाते हैं। कई बार यहाँ पर, अ, वन एटी, वन नाइन्टी तक भी स्कोर बनता है। बाकी एवरेज यहाँ पर 140, 150 के आसपास आपको स्कोर बनता हुआ नजर आएगा। चेजिंग रिकॉर्ड की बात करें तो 32 मैचेस खेले गए, जिसमें से 20 मैच यहाँ पर चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है, 11 मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर टीम टॉस जीत कर पहले चेज करना पसंद करेगी। ये आंकड़े कब के हैं? तो ये आंकड़े इससे पहले जो टूर्नामेंट यहाँ पर खेली गई थी, यानी कि सितंबर में मंथ में यहाँ पर एक टूर्नामेंट खेली गई थी, तो उसी के ही आंकड़े हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पर बूट सीसी की। अभी देखो बूट सीसी की तरफ से यहाँ पर जीतू अली और इनके साथ परवेज अजीज यहाँ पर ओपनिंग करवा सकते हैं। अ, यहाँ पर दो और चॉइसेस है। कई बार यहाँ पर ऋषि-, ऋषिकेश तमोली ओपनिंग आ जाते हैं, कई कई बार यहाँ पर एस पुरकायस्था भी ओपनिंग में आ जाते हैं। लेकिन जीतू अली को हमने देखा था पिछली टूर्नामेंट के अंदर, I think ज़्यादातर मैक्सिमम मैचेस के अंदर इन्होंने ओपनिंग किया था। हालांकि कई बार ये सातवें आठवें नंबर पर भी बैटिंग के लिए आए थे, लेकिन मैक्सिमम टाइम इन्होंने ओपनिंग किया, तो I think यहाँ पर ओपनिंग करवा सकते हैं। बाकी परवेज अजीज आपको अगर खेलेंगे तो ये ओपनिंग करवाते हुए दिखेंगे। जीतू अली थोड़े से इनकंसिस्टेंट है, हालांकि पिछले टूर्नामेंट के अंदर फिर भी इनका कुछ मैचेस के अंदर परफॉर्मेंस अच्छा रहा था, लेकिन मुझे थोड़े से इनकंसिस्टेंट लगे थे। बाकी यहाँ पर Parvez Aziz as a player के साथ आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन सजेसेबल है। इसके अलावा ऐसे बात करते हैं ऋषिकेश तमोली की। ऋषिकेश तमोली की बात करूँ तो ये विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेगा। हालांकि <clears throat> इनका भी परफॉर्मेंस की बात करूँ तो ये भी रिसेंटली इतने अच्छे फॉर्म में है नहीं, तो ये थोड़े से रिस्की टाइप के रहेंगे। देख लेते फिर भी विकेट कीपिंग सेक्शन से कोई ना मिले तो इनको आप लोग लेके जा सकते हैं, क्योंकि ये खेलेगा टॉप में, या तो ओपनिंग करेगा या तो वन डाउन में आएगा, लेकिन खेलेगा टॉप में। इसके अलावा ऐसे पुरकायस्था की बात करता हूँ, पुरकायस्था इनके मूड के ऊपर डिपेंड करता है। पुरकायस्था का ऐसा ही है, क्योंकि कई बार ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही से एडवांटेज दे देते हैं। जब मूड में होते हैं तब यहाँ पर बैटिंग से कई बार बड़े परफॉर्मेंस दे देते हैं। पिछली बार टूर्नामेंट के अंदर ऐसा ही कुछ हुआ था, पूरी टूर्नामेंट के अंदर नहीं चले, लेकिन कुछ मैचेस के अंदर ऐसे चले थे जो यहाँ पर इनके सबसे ज़्यादा पॉइंट्स थे। तो इनका आ, मैं तो देखो इनको एज अ प्लेयर हमेशा सजेस्ट करता हूँ, इनको आप लोग जरूर लेके जाएगा। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन आप लोग रिस्क के तौर पर कर सकते हैं, क्योंकि मैंने बताया ना मूड में होंगे तो इससे ज़्यादा पॉइंट्स कोई नहीं देखेगा। इसके अलावा से बात करते हैं कौशिक गिरी की। ओवरऑल बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही से आपको तगड़ा एडवांटेज दे सकते हैं। Leg break leg break left handed batting करवा लेते हैं, ऑफ स्पिन गेंदबाजी करवा लेते हैं। ओवरऑल पूरी ओवर्स कराएंगे। इकहत्तर मैच के अंदर पैंतालीस विकेट है, करीब चौंतीस के एवरेज से सत्रह सौ से ज़्यादा रन भी है, भरोसा कर सकते हैं। Abhilash Gogoi as a player very important pick, captain और वाइस कैप्टन सजेशेबल। मैंने इनको इसलिए सजेस्ट किया क्योंकि अभी जो रिसेंटली जो लास्ट जो असम का जो लोकल टूर्नामेंट खेला गया था ना, वहाँ पर भाई साहब ने गजब किया था बॉलिंग से, खास कर कर यहाँ पर बॉलिंग से। तो आप लोग इनको एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो। भार्गव दत्त थोड़े से रिस्की टाइप के जरूर रहेंगे, लेकिन निपन डे का वेरी इंपॉर्टेंट पिक। ये भाई साहब बैटिंग भी काफ़ी तगड़ी करवा लेते हैं। पिछली टूर्नामेंट के अंदर तो बैटिंग बॉलिंग से ठीक ठाक रहा, लेकिन इसके पहले एक टूर्नामेंट के अंदर जहाँ पर खेले थे I think यहाँ पर जून मंथ के अंदर, वहाँ पर भाई साहब ने बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही से गजब का प्रहार किया था। एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, लेकिन पिछली टूर्नामेंट इतनी अच्छी नहीं रही, ध्यान रखिएगा। Rohit Singh very important pick, Pushparaj very important definitely लेके जाना है। पिछली बार इनका भी यहाँ पर कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस रहा था, रेगुलर इन्होंने तीन चार विकेट निकाले थे, ध्यान में रखिएगा। जो लोग रिस्क ले सकते हैं यहाँ पर कप्तान वाइस कैप्टन कर सकते हैं। चिंटू डेका, ये भाई साहब यहाँ पर डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करेंगे, ध्यान में रखिएगा। स्मॉल मतलब कभी का पावर प्ले में, लेकिन ज़्यादातर ये मैक्सिमम टाइम डेथ में गेंदबाजी करते हैं, तो रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह telegram channel पे दे दूंगा मैं आपको, तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करके रखना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोग को उसी लिंक से ज्वाइन करना है। सी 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 की बात करते हैं, सी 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 ओपनिंग में दिखेंगे आपको वसीकुर रहमान और इनके साथ हिमांशु रामचियारी दिखेंगे। रामचियारी आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक रहेंगे, लेकिन प्लेयर काफ़ी तगड़ा है, तो खास तौर पर यहाँ पर हिमांशु रामचिरी को जरूर लेके जाएगा। वशीकुर आपको विकेट कीपिंग सेक्शन से अच्छे पॉइंट्स देंगे। हालांकि रिसेंटली फॉर्म इनका ठीक ठाक है, लेकिन पिछली बार हमने पूरी टूर्नामेंट के अंदर हमको लिया था जहाँ पर मैक्सिमम टाइम वो फेल ही रहे थे। आखिरी के कुछ मैचेस के अंदर इन्होंने रन जरूर बनाए थे। बाकी प्लेयर ओवरऑल काफ़ी तगड़ा है, भरोसा कर सकते हैं। हिमांशु रामचियारी को लेके जाएंगे। बाकी कटोनी हमारे लिए डिफरेंशियल पिक रहेंगे, अगर कोई चॉइस ना मिले तो आप लोग इनको लेके जा सकते हैं। रोहन हजारिका रिसेंटली इतने अच्छे फॉर्म में है नहीं, हालांकि प्लेयर काफ़ी तगड़ा है, रिस्क ले सकते हो, स्मॉल लीग में भी लेके जा सकते हो। रोमारिया शर्मा आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों इसे एडवांटेज दे सकते हैं, ओवर्स ज़्यादातर करवाते नहीं, जब ओवर्स करवाते तब विकेट वगैरह निकाल सकते हैं। बाकी ओवरऑल बैटिंग से आपको एडवांटेज दे सकते हैं, ध्यान में रखिएगा। Dharani Rabha very important pick रहेगा यहाँ पर, बैटिंग बॉलिंग दोनों ही से। हालांकि इनका ज़्यादातर काम यहाँ पर हिट एंड मिस टाइप वाला है, तो बैटिंग से ज़्यादा एक्सेप्टेशन भी रखना मुमकिन आ, मतलब मुश्किल है, लेकिन फिर भी आपको सही या तो बैटिंग से या तो बॉलिंग से एडवांटेज ज़रूर देगा। संजीव बर्मन की बात करते हैं, संजीव बर्मन अट्ठाईस मैच के अंदर अड़तीस विकेट है, जहाँ पर चार इनकी हाईएस्ट है। ये बंदा आपको बड़ा एडवांटेज देने वाला है। ऑफ स्पिन गेंदबाज है, मिडल में आएगा। इसके अलावा ऐसे Abhijit Singh Sandhu as a player के साथ कप्तान vice captain suggestable, left arm orthodox गेंदबाज है, राइट हैंडेड बैटिंग करवा लेते हैं। बयालीस मैच के अंदर पचपन रन है, चौदह के एवरेज से दो सौ पच्चीस दो सौ पच्चीस रन है, पचपन विकेट है, सॉरी यहाँ पर बयालीस मैच के अंदर पचपन विकेट है। चिन्मय शर्मा इकतीस मैच के अंदर बत्तीस विकेट है, अगर कोई चॉइस ना मिले तो आप लोग इनको लेके जा सकते हैं, चॉइस सारी मैं देने वाला हूँ। हीरक ज्योति चौधरी पंद्रह मैच के अंदर सत्रह विकेट, छत्तीस ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए लेग ब्रेक गेंदबाज। ओम प्रकाश महंता की बात करते हैं, लेफ्ट आर्म मीडियम फास्ट गेंदबाज है, दस मैच के अंदर तेरह विकेट है, बत्तीस के बत्तीस ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, जहां पर बेस्ट परफॉर्मेंस की बात की जाए तो सत्रह रन देके इन्होंने तीन विकेट निकाले हुए हैं। बाकी बेंच में से भी कुछ प्लेयर है जो कि यहाँ पर खेल सकते हैं और खेले तो आपके लिए इंपॉर्टेंस रहने वाले हैं। कौन कौन है तो एक यहाँ पर है पंकज राय, छः मैच के अंदर सात विकेट है, तेईस ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए, तो इस बंदे के ऊपर रिस्क ले सकते हैं। बाकी तो कोई भी प्लेयर खेलेगा तो अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिल जाएंगी आपको। तो अभी के लिए देख लेते हैं हमारी डेमो फैंटासी टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से हम लोग वशीकुर रहमान को लेके जा रहे हैं। आपके पास दो और चॉइस है जो कि टॉप में खेलने वाला है, एक यहाँ पर ऋषिकेश तमुली और एक कटोनी। ये दोनों के दोनों प्लेयर जो है यहाँ पर आपको देख मतलब ऊपर से खेलते हुए दिखेंगे। इसके अलावा बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो रोमारियो शर्मा, इनके साथ यहाँ पर परवेज अजीज, इनके साथ यहाँ पर एच रामचियारी और यहाँ पर रोहित सिंह हमारी टीम के अंदर रहेंगे। आ, बाकी यहाँ पर आप लोग चाहो तो रोहन हजारिका के ऊपर रिस्क ले सकते हो। खास यहाँ पर देखो विशाल शाह खेलेंगे तो हम लोग इनको लेके जाएंगे, अच्छा प्लेयर है, टॉप में खेलने वाला, ध्यान में रखिएगा। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करूँ तो यहाँ पर स्वरूपम पुरकायस्था, इनके साथ कौशिक गिरी, इनके साथ यहाँ पर ए सिंह और निपन डेका को हमने लिया है। निपन डेका का सिलेक्शन काफ़ी कम है लेकिन ये अच्छा ऑलराउंडर है। बाकी यहाँ पर बर्मन को ले सकते हैं और डी रबा। बर्मन का भी लास्ट मैच के अंदर परफॉर्मेंस काफ़ी ज़बरदस्त था पिछले टूर्नामेंट के अंदर, तो यहाँ पर आप लोग राम चियारी की जगह पर यहाँ पर बर्मन को भी ले सकते हैं। I think ये सेफ रहेगा, या फिर रोहित सिंह की जगह पर हम लोग बर्मन को ले सकते हैं। तो ये चीज़ है। बाकी बॉलिंग सेक्शन में पुष्पराज झुकेगा नहीं और गोगोई, इन दोनों प्लेयर को लिया है। बाकी हीरक ज्योति चौधरी के ऊपर रिस्क ले सकते हैं। बाकी तो हैं यहाँ पर गणेश बसपोर शायद नहीं खेलेंगे, लेकिन चिंटू शर्मा डेथ में जरूर डालेंगे। टीम की बात करते हैं तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी। कप्तान रहेंगे हमारे यहाँ से परवेज अजीज, वाइस कैप्टन रहेंगे हमारे यहाँ से ए सिंह। इनके अलावा चॉइस की बात करते हैं, चॉइस में यहाँ पर निपन डे का बेस्ट चॉइस है कप्तान और वाइस कैप्टनशिप के लिए। इसके अलावा एक और चॉइस देता हूँ आपको, ये है यहाँ पर पुष्पराज शर्मा। पिछली बार की बात करूँ तो मैंने आपको बताया ना, तीन चार विकेट इन्होंने रेगुलर शुरुआत की तीन चार मैचेस के अंदर निकाली थी, तो ध्यान में रखिएगा इस प्लेयर को कभी भी दो तीन विकेट या फिर तीन चार विकेट निकाल सकता है। बाकी पब्लिक के साथ जाना चाहो तो पब्लिक के कप्तान यहाँ पर पुरकायस्था है, ओवरऑल नो डाउट कप्तान का मटेरियल है, वाइस कप्तान का मटेरियल है, लेकिन जिस तरह से परवेज अजीज परफॉर्मेंस था पिछली बार की तरह उतना अच्छा परफॉर्मेंस इनका नहीं था। बाकी आप लोग चाहो तो इनको भी कर सकते हैं। बाकी तो मेरी टीम कुछ इस तरह से रहेगी, इसमें कुछ बदलाव वगैरह रहेंगे तो फाइनल टीम टेलीग्राम में दूंगा मैं आपको। जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन करना, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग को उसी लिंक से टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर जल्दी से जल्दी मिल जाएंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग करोगे क्या, देखो करना कुछ नहीं, सिंपल सी बात है। वीडियो को आपको अच्छे से देखना है, क्योंकि यहाँ तक आए हो, पहला मैच है, यहाँ पर सारे प्लेयर्स के बारे में जानकारी शायद किसी के पास नहीं होगी, तो ये आपके लिए सबसे सुनहरा मौका है कि आप लोग वीडियो को पूरा देखो, सारे प्लेयर्स के बारे में अच्छे से समझ के अपनी खुद की एक टीम बनाओ, अच्छी खासी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।